iPhone में स्क्रीन लॉक पासवर्ड कैसे चेंज करें, कैसे बदलें, आइए जानते हैं। सबसे पहले आपको सेटिंग्स में चले जाना है। इसके बाद यहाँ पर मेरी बात ध्यान से सुनिए, नीचे आए, अगर आपको फेस आईडी एंड पासकोड का ऑप्शन नहीं मिल रहा है तो यूट्यूब पे मैंने वीडियो बनाई हुई है, आप सर्च करें face ID and passcode not showing on iPhone, ठीक है, तो आपको ये ऑप्शन दिख जाएगा। क्लिक करें इस पर। अब यहाँ पर जो आपका अभी करंट पासवर्ड है वो डाल दें। इसके बाद नीचे आए और यहाँ पर आपको चेंज पासकोड पे क्लिक करना है। यहाँ पर करंट पासवर्ड डालने बोल रहा है, जो अभी पासवर्ड है तो डाल दें। अब यहाँ पर बोल रहा है नया पासवर्ड डालें, तो हम नया पासवर्ड डाल देते हैं one two three four five six. Use anyway पे क्लिक करें। एक और बार सेम पासवर्ड डालें one two three four five six. तो यहाँ पर हमारा पासवर्ड चेंज हो जाएगा कुछ ही सेकंड्स में। पासवर्ड हमारा चेंज हो गया है। अब मैं यहाँ पर लॉक करता हूँ पावर बटन से एंड पावर बटन पे वापस क्लिक करता हूँ। अनलॉक करने के लिए ऐसा ऊपर स्वाइप करना है और पासवर्ड यहाँ पर एंटर करना है।